हेलो माय स्टूडेंट्स, मैं अनूप सर और मेरे क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत है बच्चों लोग। आज का जो वीडियो जो semester 2 का एग्जाम होने जा रहा है उसमें financial account 2 में एक consignment लेसन है। उसमें consignment account तो हम पहले ही वीडियो हम डाल चुके हैं, उसके बारे में फॉर्म किस प्रकार consignment account बनता है, किस प्रकार कंसाइनी अकाउंट बनता है, क्लोजिंग स्टॉक कैसे निकालते हैं, ये सब जाके आप मेरे में YouTube पर जाके देख सकते हैं। अगर नहीं मिलता है तो चलिए हम डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे देंगे। आज जो बताने जा रहे हैं कि स्टॉक रिजर्व, ठीक है, स्टॉक रिजर्व किस प्रकार से निकालेंगे जब हेड ऑफिस ब्रांच को गुड्स कॉस्ट प्लस प्रॉफिट पर भेजेगा तो क्या होगा, स्टॉक रिजर्व कैसे निकालेगा, लोडिंग कैसे निकलेगा, आज आप इस वीडियो में पूरा देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं, लेट नहीं करते हैं। लेकिन अभी तक आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं बच्चों तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर दें और मोटिवेशन के लिए लाइक का बटन भी पुश कर दें। के पास है कि मेसर्स राम प्रसाद, ठीक है, Messrs Ram Prasad of Patna consign goods Messrs Shri Ram, Shri Ram of brothers of Gaya. तो देखिए जो मेसर्स राम प्रसाद एंड सन्स है ये हम लोग के लिए क्या है, कंसाइनर है, और जो मेसर्स श्री राम है वो हम लोग के लिए क्या है, कंसाइनी है। तो चलिए बच्चों आगे बढ़ते, पाँच हज़ार का सामान है उसको क्या कर रहा है, बीस परसेंट एबव कॉस्ट, उसमें बीस परसेंट जोड़ के किसको भेज रहा है, consignment मतलब कंसाइनी को सेंड कर रहा है। दे पेड, वो पे, कंसाइनर पेड किया एक सौ चालीस रुपये फ्रेट, साठ रुपया इंश्योरेंस और एक बिल लिखा दो हज़ार रुपये का। तो सुनिए, कभी भी एडवांस का काम कंसाइनी अकाउंट में होगा, ठीक है, यहाँ पर कुछ काम नहीं हो। Account sale, sale account sale हम लोग को भेजा कंसाइनी क्या कि थ्री बाई फोर गुड्स हम लोग सेल कर दिए हैं बावन सौ रुपया में। कंसाइनी का एक्सपेंसेस एक सौ पचहत्तर रुपया था और कमीशन कितना था, तीन सौ रुपया, ठीक है। The unsold stock was valued actual cost plus, ठीक है, एक्चुअल कॉस्ट पे होगा, और जो भी फाइनल सेटलमेंट है वो हम लोग ड्राफ्ट के द्वारा भेज दिया जाएगा कंसाइनी। तो आप लोग भी क्वेश्चन इधर देख रहे हैं तो आप लोग भी क्वेश्चन पर नज़र बनाए रखिए तो अच्छा से समझ में आएगा। तो चलिए बच्चों लोग हम लोग शुरू करते हैं। देखिए तो सबसे पहले, ठीक है बच्चों लोग, सबसे पहले क्या होगा इसमें, देखिए आप लोग भी क्वेश्चन देखते रहिएगा, ठीक है। सबसे पहले गुड्स भेजा है, गुड्स सेंट ऑन consignment, ठीक है, गुड्स सेंट ऑन consignment कितना का सामान है, देखिए फाइव थाउजेंड का, इसमें बीस परसेंट ऐड करके भेजा है, ठीक है, बीस परसेंट क्या किया, ऐड करके भेजा। तो देखिए बीस परसेंट होता पाँच हज़ार का बीस परसेंट कितना होगा, एक हज़ार, पाँच हज़ार और एक हज़ार कितना हो जाएगा, छः हज़ार रुपया। और आप लोग को बताए थे कि अगर कॉस्ट प्लस लोडिंग दिया रहेगा बीस परसेंट रहेगा तो बीस बटे एक सौ बीस, ठीक है, और पच्चीस परसेंट रहेगा तो पच्चीस बटे एक सौ पच्चीस, तो इसमें बीस परसेंट है तो लोडिंग कितना हो जाएगा, बीस बाई एक सौ बीस, वन बाई सिक्स। ये लोडिंग को हम लोग इधर लिखेंगे बाद में, ठीक है। अभी आप लोग ध्यान से रहिए, सिर्फ वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा, स्किप कर करके देखिएगा तो समझ में नहीं आएगा, क्योंकि न्यूमेरिकल है, न्यूमेरिकल आप लोग को अच्छा से देखना पड़ेगा क्लास जैसा, तभी समझ में आएगा।
उसके बाद हम लोग देखिए सामान भेजने के बाद हम लोग क्या करते हैं, कंसाइनर का एक्सपेंसेस लिखते हैं, जो कि कंसाइनर का एक्सपेंसेस कुछ भी रहेगा तो टू बैंक लिखना है। क्या क्या है, तो फ्रेट है कितना एक सौ चालीस रुपया और इंश्योरेंस है साठ रुपया, ठीक है। इंश्योरेंस कितना रुपया है तो कितना हो जाएगा दो सौ रुपया। उसके बाद कंसाइनी के पास सामान पहुंच गया, वो दो हज़ार रुपया एडवांस दिया, जो कि बिल मतलब बिल के रूप में एडवांस दिया, जो कि हम लोग को नाइन्टी फिफ्टी रुपीज़ में हम लोग डिस्काउंट कराए, वो भी यहाँ पर काम नहीं होगा, वो कंसाइनर का कंसाइनर का बुक में जनरल एंट्री में काम होगा। आगे बढ़ते हैं, account sale, account sale consignee भेजा, बोला कि हम थ्री बाई फोर सामान को कंसाइनी जब कोई भी चीज़ सेल करेगा तो हम पहले ही फॉर्मेट में बता दिए, अगर आप लोग फॉर्मेट नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे दे रहे हैं, जाके फॉर्मेट आप लोग पहले देख लीजिए, ठीक है। यहाँ हम लोग कंसाइनी का नाम लिखेंगे, कंसाइनी का नाम है क्या, Messrs Shri Ram and brothers, Messrs Shri Ram and brothers, ठीक है। थ्री बाय फोर सामान सेल हो गया है, कितना में, फिफ्टी टू हंड्रेड, ठीक है। उसके बाद हम लोग का लिख रहा है बच्चों लोग कि उसका एक्सपेंसेस किसका, उसका मतलब कंसाइनी का, मेसर्स श्री राम एंड ब्रदर्स, कितना है एक्सपेंसेस, तो एक्सपेंसेस हम लोग का है वन सेवेंटी फाइव, पर कमीशन शायद हम लोग को निकालना नहीं है, दे दिया है तीन सौ, तो हो गया चार सौ पचहत्तर, ठीक है। अब सुनिए क्लोजिंग स्टॉक हम लोग को निकालना है, तो आप लोग को एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या रहा था कि क्लोजिंग स्टॉक कैसे कैसे जाने कि क्लोजिंग स्टॉक इसमें निकालना है कि नहीं निकालना है। तो देख लीजिए बच्चों लोग, थ्री बाय फोर ही गुड्स सेल किया है, तो वन बाय फोर अभी भी क्या हुआ है, बचा हुआ है, वन बाय फोर गुड्स अभी भी क्या हुआ है, बचा हुआ है, इसलिए क्लोजिंग स्टॉक निकालना ही पड़ेगा। तो बाय consignment Stock देखिए अब बोला कोस्ट पे निकालना है, चलिए कोस्ट पे ही निकाल देते। कोस्ट कितना का है, पाँच हजार का, पाँच हजार का वन बाय फोर कितना हो जाएगा, बारह सौ पचास। और ये पहले ही आप लोग को बताया कि इसमें डायरेक्ट एक्सपेंसेस जो जहां कंसाइनर के पास से सामान चला है और कंसाइनी के पास सामान पहुंचा है वहां तक रास्ता का जितना एक्सपेंसेस है सब जोड़ना है। तो कितना एक्सपेंसेस है इसका, दो सौ, वन बाय फोर, ठीक है, पचास रुपया। तो तेरह बोले, बताइए कंसाइनी का क्यों एक्सपेंसेस नहीं जोड़े, क्योंकि इसका डायरेक्ट एक्सपेंसेस नहीं लिखा हुआ था। क्या रहेगा तो जोड़ेंगे, कार्टेज, कैरी, फ्राइट, है ना, ये सब चीज़ रहेगा तब जोड़ेंगे। चलिए हम लोग का बन गया, हम लोग इसको अब क्या करेंगे बच्चों लोग, ऐड करेंगे। लेकिन एक चीज़ हम लोग भूल रहे हैं और आप लोग भी भूल रहे हैं, क्या भूल रहे हैं, तो देखिए इसका लोडिंग को इधर लिखना है, कहीं भी लिख सकते हो, ऊपर नीचे कहीं भी, यहाँ भी लिख सकते थे, by goods sent on consignment, ठीक है, तो देखिए कैसे निकालेंगे, जितना है कितना छः हज़ार है ना, बीस परसेंट ऑन क्वेश्चन, बीस परसेंट मतलब one by one by six, एक हज़ार रुपया लोडिंग है। ठीक है, उसके बाद हम लोग इधर ऐड कर देंगे पूरा, क्या करेंगे हम लोग उधर पूरा ऐड कर देंगे। तो हम लोग ऐड करेंगे तो आएगा इधर सात हज़ार पाँच सौ, तो इधर भी कितना आना चाहिए सात हज़ार पाँच सौ। जो यहाँ कम हो रहा है, देखिए यहाँ पर जो कम हो रहा है वो कहलाएगा प्रॉफिट एंड लॉस। क्या कहलाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस। और क्या लिखाएगा, नेट प्रॉफिट। ठीक है, क्या लिखाएगा, नेट प्रॉफिट लिखाएगा। तो आप लोग क्या कीजिएगा, इसको पूरा जोड़ के इसमें माइनस कर दीजिएगा, तो हम लोग का कितना आएगा, आप लोग माइनस करके देख लीजिएगा एट टू फाइव। ये कहाँ से आया, फिर से समझ लीजिए बात, बहुत स्टूडेंट क्या होता है ये पूरा पढ़ लिया, ये नेट प्रॉफिट कहाँ से आया वही उसको पता नहीं है। तो चलिए पहले ये देख लीजिए, पूरा जोड़ के पचहत्तर सौ आया, और एक दो तीन ये तीनों जोड़ के इसमें से माइनस कर दिए तो हम लोग का कितना है आठ सौ पच्चीस। अब इसमें बात है कि हम लोग कंसाइनी अकाउंट भी बनाया जाता है। क्या बनाया जाता है बच्चों लोग, कंसाइनी अकाउंट। तो कंसाइनी अकाउंट कैसे बनाएंगे, तो कंसाइनी अकाउंट का नाम, कंसाइनी का नाम है messrs Shri Ram and brothers, है ना। आप लोग भी ध्यान दिए रहिए क्वेश्चन पर। तो सबसे पहले एडवांस लिख लेना है, बाय एडवांस के रूप में दिया था बिल दो हज़ार का, ठीक है। अब एक बात देखिए, यहाँ से कैंची चला देना है। कैंची मतलब कपड़ा काटने वाला कैंची नहीं, यहाँ पर देखिए टू में है तो बाय में जाएगा, बाय consignment अकाउंट, ठीक है। आप लोग साफ सुथरा अच्छा से बनाइएगा, ठीक है। चार सौ पचहत्तर रुपया। फिर देखिए यहाँ पर है ना, बाय में है ना, बाय श्री राम, इधर लिखेंगे to consignment account fifty two hundred. और जो बचा पैसा वो ड्राफ्ट के द्वारा मांग लिया है, मतलब बाय बी आर अकाउंट। फिर बाय बी आर लिखेंगे, इसका मतलब ये नहीं कि हमेशा बी आर लिखेंगे, कैश देगा तो यहाँ बाय कैश लिखाएगा, कुछ नहीं रहेगा तो बैलेंस सी डी लिखाएगा, ठीक है। तो फिफ्टी टू हंड्रेड, इधर भी कितना आना चाहिए फिफ्टी टू हंड्रेड, यहाँ जो कम होगा वो आप लोग लिख दीजिएगा बाय बिल्स रिसीवेबल। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। चलिए एक नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग के पास है, अनीता ऑफ इलाहाबाद, इलाहाबाद की अनी-, अनीता है, ठीक है। एक हजार बाईसाइकिल दो सौ रुपया करके बर्डी ऑफ मुंबई, बम्बई को भेजी, किसको, बर्डी ऑफ मुंबई। अनीता मतलब कंसाइनर दो हजार रुपया खर्चा की है। और goods were sent at twenty five percent of proforma invoice price, मतलब ट्वेंटी फाइव परसेंट एड करके भेजी है। उसके बाद क्या लिखता है, बर्डी मतलब कंसाइनी का क्या क्या एक्सपेंसेस है, कूली चार्ज है, फ्रेट है, दोनों डायरेक्ट एक्सपेंसेस है। उसके बाद Burdy remitted ten thousand to Anita is advance. देखिए फिर एडवांस आ गया तो कंसाइनी में काम होगा। आठ सौ बाईसाइकिल तीन सौ रुपये करके सेल कर दी, पाँच परसेंट सेल्स पे कमीशन और डेल क्रेडिट कमीशन उधार बिक्री पर मिलता है, और वो कितना दिया हुआ टेन थाउजेंड, ठीक है। The account sale was and a bank draft for the balance due for send to Anita. इसमें क्या है, जो ड्राफ्ट बचा, जो बैलेंस बचा वो ड्राफ्ट के द्वारा भेज दिया जाएगा, बैंक ड्राफ्ट के द्वारा, तो बैंक हो गया, ठीक है। तो देखिए ध्यान से आप लोग एकदम क्वेश्चन पर नजर बनाए रखिए, तब अच्छा से समझ में आएगा। लोडिंग कितना है इसमें, देखिए कॉस्ट प्लस पच्चीस परसेंट है, मतलब लोडिंग है पच्चीस डिवाइडेड बाई एक सौ पच्चीस, मतलब वन बाई फाइव। चलिए ध्यान से देखिए अब, to goods sent on consignment, ठीक है, गुड्स सेंट ऑन consignment कितना दिया हुआ है, एक हजार बाईसाइकिल कितना सौ रुपया करके, दो सौ रुपया करके, कितना हो गया दो लाख। फिर इसका एक्सपेंसेस भी दिया है, तो जो एक्सपेंसेस होता है उसको क्या लिखने बोले थे, कंसाइनर का एक्सपेंसेस को क्या लिखना है, टू बैंक, कितना दो हजार। हम पहले ही बोल दिए वीडियो को स्किप कर करके नहीं देखना है, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। उसके बाद किसको भेजा है, तो Burdy, B U R D Y, Burdy. इसकी ये क्या क्या खर्च किया है, तो कूली चार्ज, कूली चार्ज हम लोग ये पचास रुपया, और फ्रेट, फ्रेट हम लोग का खर्चा किया कितना वन फिफ्टी, कितना दो सौ। उसके बाद दस हज़ार रुपये एडवांस भेजा है, तो भी यहाँ नहीं लिखाएगा, बाय बर्डी सेल आठ सौ बाईसाइकिल बेच दिया, कितना भेज बेचा आठ सौ बाईसाइकिल, कितना रुपया करके तीन सौ रुपया, आठ तीन चौबीस, दो लाख चालीस हज़ार, जिसमें दस हज़ार क्रेडिट सेल्स भी है, इसी में इंक्लूड है। उसके बाद बाय लोडिंग लिख लीजिए बीच में ही, लोडिंग टू में है तो कहाँ चल जाएगा, बाय में गुड्स सेंट ऑन consignment. देखो लोडिंग किस किस में होता है, पहले ये भी चीज़ क्लियर हो जाना चाहिए। Loading goods sent on consignment और क्लोजिंग स्टॉक में होगा, वो भी क्लोजिंग स्टॉक अगर हम लोग इनवॉइस प्राइस पर निकालेंगे तब, नहीं तो नहीं, ठीक है। लोडिंग है तो हम लोडिंग यहाँ बता दिए वन बाय फाइव होगा, तो दो लाख का वन बाय फाइव कितना चालीस हज़ार, ठीक है। उसके बाद हम लोग consignment स्टॉक निकाल लेते हैं, consignment स्टॉक। अब फिर से वही बात बोलेंगे हम, कैसे जाने कि consignment स्टॉक बचेगा ही, तो देख लीजिए दोनों आँख से। एक हज़ार बाईसाइकिल भेजा था, आठ सौ बाईसाइकिल बेचा गया है, तो कितना बाईसाइकिल बचा दो सौ। देखिए हम यहाँ अगर इनवॉइस प्राइस पर निकालेंगे तो इधर क्लोजिंग स्टॉक लिखिएगा, स्टॉक रिजर्व लिखना पड़ेगा। अगर हम लोग निकालते दो सौ रुपया पर, तो देखिए ध्यान से, दो सौ बाईसाइकिल दो सौ रुपया करके, चालीस हज़ार प्लस एक्सपेंसेस डायरेक्ट, तो देखिए सब डायरेक्ट है, एक दो तीन, तो दो हज़ार दो सौ। कितना बाईसाइकिल का है बच्चों लोग, तो एक हज़ार बाईसाइकिल का। बेच बचा है कितना, तो दो सौ, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, बाईस सौ इंटू दो सौ डिवाइडेड बाय वन थाउजेंड, चार सौ चालीस, चालीस हज़ार चार सौ चालीस। अब देखिए यहाँ जो आप लोग को समझने, हम नोटिस कीजिएगा यहाँ पर लोडिंग लिखना पड़ेगा इसका, क्यों, क्योंकि हम लोग इनवॉइस प्राइस पे निकाले हैं। अभी हम जो पिछला क्वेश्चन बताए थे वो क्वेश्चन में ही लिख दिया था कि किस पे निकालना है, कॉस्ट पे, इसीलिए नहीं निकाले थे। देखिए इसका लोडिंग इधर लिखेंगे टू, एकदम ध्यान देना है, स्टॉक रिजर्व। एक चीज़ और, एक चीज़ बहुत फोकस क्या करना है, इसका नहीं निकालना है, इसका निकालना है हमेशा। तो लोडिंग उतना ही रहेगा, चालीस हज़ार का वन बाय फाइव, आठ हज़ार। और है कमीशन भी है, हम्म कमीशन और तो कुछ है नहीं वैसा। कमीशन में क्या लिखेंगे, बर्डी, कंसाइनी का नाम, बर्डी अकाउंट कमीशन। देखिए इसमें तो क्रेडिट सेल्स भी दिया हुआ है ना, तो जो जनरल कमीशन होता है, जो पाँच परसेंट दिया है, जनरल पाँच परसेंट दिया था ना, हाँ पाँच परसेंट जो जनरल कमीशन है वो टोटल सेल्स पे निकलता है, हमेशा याद रखना है। तो टोटल सेल्स कितना है, दो लाख चालीस हज़ार का पाँच परसेंट बारह हज़ार। और क्रेडिट सेल्स पे डेल क्रेडिट निकलता है दो परसेंट, तो दस हज़ार का दो परसेंट दो सौ रुपये, तो कमीशन कितना हो गया बारह हज़ार। अब हम लोग एकदम प्रेम से इसको क्या करेंगे, ऐड कर देंगे, ठीक है, प्रेम से करना है, बका के नहीं। दो लाख चालीस हज़ार, चालीस हज़ार, इधर आ तीन सौ बीस, चार सौ चालीस माइनस दो लाख, फिर दो हज़ार, फिर आठ हज़ार दो सौ, फिर बारह हज़ार दो सौ, अंठावन नाइन्टी एट जीरो चालीस। देखिए है answer to profit and loss account nine eight zero forty, तीन सौ बीस चार सौ चालीस। तो consignment इस क्वेश्चन में आप लोग क्या समझे कि हम लोग क्लोजिंग स्टॉक जो निकालेंगे, अगर इनवॉइस प्राइस पे निकाले तो ए वाला प्राइस का, देखिए ध्यान से, ए वाला प्राइस का इधर स्टॉक रिजर्व निकला, लिखना पड़ेगा और इसका स्टॉक रिजर्व यहाँ पर लिखाएगा, ठीक है। मतलब लोडिंग जिसको बोलते हैं, लोडिंग मतलब cost plus profit equal to invoice price. तो जो प्रॉफिट पहले से जो इंक्लूड करके भेजते हैं उसको क्या बोला जाता है, लोडिंग बोला जाता है, ठीक है। तो चलिए इसका अब हम लोग क्या बनाते हैं, कंसाइनी अकाउंट। क्या बनाते हैं, कंसाइनी।
कंसाइनी कैसे बनाएंगे, तो बी यू आर, अरे हमें अपने लिख रहे हैं D, B U R birdie account, है ना। देखो ध्यान से, पहले एडवांस जो दिया था ना दस हज़ार रुपये, पहले वो लिख लेना है, ठीक है। तो देखो यहाँ लिख देंगे बाय बैंक, कितना एडवांस दिया था दस हज़ार। उसके बाद फिर देखिए ध्यान से, यहाँ पर से हम लोग कैंची चला देना है, जिस तरह हम पिछला में बताए थे ना, तो हम सेम टू सेम उसी तरह बनाना। ए टू में है बाय में चल जाएगा, ए टू में है बाय में चल जाएगा, ए बाय में है तो कहाँ चल जाएगा टू में। जो बैलेंसिंग फिगर आएगा वो क्या लिखना है, बैंक अकाउंट लिखना है, ठीक है। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, वो भी हम लोग का लोडिंग रहेगा, स्टॉक रिजर्व सब रहेगा। तो चलो एक और क्वेश्चन हम लोग देखते हैं जो कि स्टॉक रिजर्व से रिलेटेड है प्लस लोडिंग से। TVS company of Chennai, Chennai का टीवीएस कंपनी है, साठ वॉशिंग मशीन भेज रहा है किसको, Kumar and sons of Agra को, तीन हजार रुपया करके, लेकिन कॉस्ट प्राइस कितना है दो हज़ार। फिर से ध्यान दीजिए, कॉस्ट प्राइस है दो हज़ार, लेकिन से मतलब भेजा कितना में तीन हज़ार में, तो एक हज़ार जो एक्स्ट्रा जोड़ के भेज रहा है ना उसको ही लोडिंग बोला जाता है। उसको क्या बोला जाता है बच्चों लोग, लोडिंग। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। मशीन भेज दिया गया रोड ट्रांसपोर्ट से टीवीएस कंपनी, कंसाइनर बारह हज़ार पाँच सौ रुपये फ्लाइट खर्चा किया है, कंसाइनी एक हज़ार रुपये ऑक्ट्रॉय, लोकल कैरिज छः और लोकल कैरिज किया एक हज़ार रुपया और छः सौ रुपया गोडाउन रेंट। पूरा मशीन बेच दिया गया था, देख लीजिए ध्यान में, इसमें पूरा मशीन बेच दिया गया, इसमें कोई क्लोजिंग स्टॉक नहीं आएगा। उसके बाद all the machine were sold, पूरा मशीन बेच दिया गया पैंतीस सौ रुपया करके। लेकिन इसमें एक और प्रॉब्लम है, तब तक इसमें कमीशन का प्रॉब्लम है कि कमीशन निकालने में हम लोग को दिया है, क्या लिखा है, साढ़े बारह परसेंट इनवॉइस प्राइस पर, जितना इनवॉइस प्राइस पर सामान बेचेंगे उसका साढ़े बारह परसेंट और इनवॉइस प्राइस से जितना ज़्यादा हम बेचेंगे उसका अलग से दस परसेंट मिलेगा। चलिए तो बनाते हैं, और कुछ है? हम्म, हाँ, जो बैलेंसिंग फिगर आएगा क्लोजिंग ये कंसाइनी का वो भेज देना है बैंक के द्वारा, ठीक है। तो देखिए consignment accounting मेन है, तो consignment accounting हम लोग ज़्यादा समझने का कोशिश करते हैं। कंसाइनी में तो सिर्फ एडवांस लिख के बाकी यहीं से कैंची चलाना रहता है। चलिए तो ध्यान से देखिएगा पूरा क्वेश्चन आप लोग, हम भी हम ध्यान से बना रहे हैं। आप पहले ही बोल दिए वीडियो स्किप कर कर के देखेगा तो समझ में आने वाला नहीं है। चलो तो सबसे पहले देखो तुम लोग भी क्वेश्चन देख लो सब, क्या लिखता है। सबसे पहले सामान भेजने का, to goods sent on consignment, ठीक है। कितना पीस भेजा है, <clears throat> साठ पीस, कितना रुपया करके, तीन हज़ार रुपया करके, छः तीन अठारह, एक लाख अस्सी हज़ार, ठीक है। इसका अपना एक्सपेंसेस जो होगा वो टू बैंक लिखेंगे, जो कि दिया बारह हज़ार पाँच सौ, बारह हज़ार पाँच सौ। उसके बाद क्या दिया, कंसाइनी, कंसाइनी का क्या नाम है, Kumar and sons, Kumar and sons.
ऑक्ट्राई ने क्या खर्चा किया, ऑक्ट्राई एक हज़ार रुपया, और गोडाउन रेंट, गोडाउन रेंट कितना, छः सौ रुपया, सोलह सौ। जब क्लोजिंग स्टॉक निकालेंगे तो एक, एक हज़ार ही लेंगे क्योंकि डायरेक्ट एक्सपेंसेस है, ई इनडायरेक्ट है, सेलिंग एक्सपेंसेस है, ठीक है। उसके बाद पूरा मशीन बेच दिया पैंतीस सौ रुपये करके, तो by Kumar and sons sold पैंतीस सौ रुपये करके बेचा है। कितना मशीन है, साठ, दो लाख दस हज़ार, ठीक है। कितना हो जाएगा, दो लाख। ये लोडिंग को हम लोग यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है, by good sent on consignment, ठीक है। यहाँ क्या लिखेंगे, लोडिंग, ठीक है। लोडिंग कितना है बच्चों लोग, तो देखिए तीन हज़ार दो हज़ार का सामान था, कितना में भेजा, तीन हज़ार में ना, तो एक हज़ार रुपये लोडिंग है, ठीक है। तो साठ यहीं लिख देते हैं क्या, साठ इंटू एक हज़ार, मतलब साठ हज़ार रुपये का लोडिंग था, ठीक है। क्योंकि दो हज़ार का सामान को कितना भेजा था, तीन हज़ार में, तो कितना लोडिंग था, एक हज़ार ना। उसके बाद बाय consignment स्टॉक तो लिखाएगा नहीं, इधर आ जाइए, टू कब जो झमेला हम लोग कमीशन में, to Kumar and sons commission. तो चलो ध्यान से देखो, कमीशन क्या बोला है कि जितना इनवॉइस प्राइस पे बेचा है उसका कितना परसेंट, साढ़े बारह परसेंट है। देखो साठ, साठ, हम्म, क्या बॉक्स था कि क्या था, साठ वॉशिंग मशीन था। साठ वॉशिंग मशीन अगर इनवॉइस प्राइस करके बेचेगा तो छः तीन अठारह, एक लाख अस्सी हज़ार आएगा, एक लाख अस्सी हज़ार का साढ़े बारह परसेंट, ठीक है। और तो देखिए एक लाख अस्सी हज़ार हो गया, वैसे एक लाख अस्सी हज़ार से कितना ज़्यादा है, दो लाख दस हज़ार, कितना ज़्यादा है, तीस हज़ार ना। और जो बोला जितना इनवॉइस प्राइस से ज़्यादा रहेगा उसका बोला क्या इतना दस परसेंट मिलेगा ना, इनवॉइस प्राइस से जितना ज़्यादा रहेगा उसका दस परसेंट। चलिए तो दोनों को जोड़ के हम लोग अच्छा से अंदर में करके एक ही साथ बाहर करेंगे, ठीक है। तो निकालते हैं हम लोग कैलकुलेटर से, कितना हो जाएगा, एक लाख अस्सी हज़ार का साढ़े बारह परसेंट, बाईस हज़ार पाँच सौ और इसका तीन हज़ार, तो हो जाएगा पच्चीस हज़ार पाँच सौ, ठीक है। फिर से हम एक बार कमीशन समझा दे रहे हैं, ठीक है। जो कमीशन में ही जो इस क्वेश्चन में दम है वो कमीशन में है। क्या बोला देखो, जो दो लाख दस हज़ार है ना सेल, क्या बोला कमीशन की जितना इनवॉइस प्राइस पे बेचा था, इनवॉइस प्राइस कितना था तीन हज़ार, तो जितना इनवॉइस प्राइस था तो साठ हज़ार इंटू तीन हज़ार एक लाख अस्सी हज़ार हुआ, तो एक लाख अस्सी हज़ार पर बोला साढ़े बारह परसेंट कमीशन देंगे, और इनवॉइस प्राइस से जितना अधिक पर बेचेगा उस पर कितना परसेंट देगा, दस परसेंट, दो लाख दस हज़ार बेचा टोटल, एक लाख अस्सी हज़ार इनवॉइस प्राइस हुआ तो कितना एक्स्ट्रा हुआ, तीस हज़ार का दस परसेंट तीन हज़ार। अब जो यहाँ कम होगा वो लिखाएगा to profit and loss account net profit. अब आपने निकाल लेगा पूरा जुड़ के, इधर जुड़ के आ रहा है दो लाख सत्तर हज़ार, इधर भी कितना आना चाहिए दो लाख सत्तर हज़ार। नेट प्रॉफिट कैसे निकालते हैं, दो लाख सत्तर हज़ार में सब माइनस कर दो, जो आएगा वो हम लोग का हम लोग के लिए क्या होगा, प्रॉफिट एंड लॉस। चलो निकाल देते हैं, तुम लोग कोई को आलसी होगा ना तो इतने पर छोड़ देगा, नहीं बोलेगा कैसे आता नहीं जानते हैं सर। चलो निकाल ही देते, जब इतना मेहनत कर दिए तो थोड़ा सा और मेहनत कर देते हैं। तो देखो आंसर मिला तो सब पचास हज़ार चार सौ। चलो आंसर भी हम लोग का आ गया, तो तुम लोग खुश है ना सब। चलो तो ये क्वेश्चन भी हम लोग का क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। तो चलो क्वेश्चन पढ़ना शुरू कर देते हैं। क्या लिखता है, एक अप्रैल 2019 को चार्ल्स ऑफ कोलकाता कंसाइन किया किसको, मैथ्यू का। तो जो हम लोग का चार्ल्स ऑफ कोलकाता है ये हम लोग का क्या हो गया बच्चों लोग, कंसाइनर। और सामान भेजा किसको, मैथ्यू को, तो कंसाइनी। मैथ्यू का पाँच परसेंट कमीशन लेगा इनवॉइस प्राइस पर और बीस परसेंट जितना सरप्लस रियलाइज होगा, ठीक है। मतलब इसी तरह का जो भी क्वेश्चन प्रीवियस बनाए ना, गुड्स था एक लाख का, भेज दिया कितना में, वन फिफ्टी में। एक लाख का सामान को कितना में भेज दिया, वन फिफ्टी, पचास हज़ार लोडिंग है। डायरेक्ट एक्सपेंसेस consignment का दिया हुआ दस हज़ार, और तीस जून दो हज़ार के अकाउंट सेल जब वो भेजा तो क्या क्या लिखा कि देखिए एक लाख बीस हज़ार रुपये हम सामान बेचे हैं, वो भी फोर बाई फाइव सामान को बेच दिए हैं। एक्चुअल एक्सपेंसेस दिया, तो चलिए इसको डायरेक्ट एक्सपेंसेस मान लेते हैं, ठीक है। मिस्टर मैथ्यू लिखा एक लाख रुपया का ये बिल लिख दिया है, ये किस में जाएगा, कंसाइनी में। पहले बता दिए थे एडवांस कहाँ जाएगा, कंसाइनी में जाएगा, ठीक है। बार बार बताएंगे तो भूल जाएगा। और जो पैसा आएगा कंसाइनी का वो देखो लिख दिया है कि कैश में भेजना है, नहीं लिखा रहेगा ना तो ज़्यादा चतुर नहीं बनना, ठीक है। वहाँ बैलेंस शीट ही लिखना। तो देखो शुरू से समझो अच्छा से क्वेश्चन। सबसे पहले सामान भेजने का क्या लिखते हैं, goods sent on consignment. Goods sent on कितना भेजा है, देखो तुम लोग भी देखो, मेरे ऊपर इसे मत छोड़ दो। डेढ़ लाख का सामान भेजा है, एक लाख का था, डेढ़ लाख का सामान भेजा। चलो अब ये लोडिंग लिख दो ना, बाद में जानबे करता है, हम लोग भुलक्कड़ हैं, बाद में भूल जाएंगे। Consignment लोडिंग पचास हज़ार का लोडिंग है, ठीक है। उसके बाद डायरेक्ट एक्सपेंसेस इसका दिया हुआ है, तो क्या लिखेंगे, टू बैंक अकाउंट एक्सपेंसेस कितना दिया हुआ है, दस हज़ार।
ठीक है। टू क्या नाम है, मैथ्यू, मैथ्यू का स्पेलिंग देख लेते हैं, जानबे करता है इंग्लिश में नाम अलग अलग होता है, अलग अलग स्पेलिंग होता है। Matthew direct expenses, actual expenses को लिख देते हैं डायरेक्ट, तुम लोग एक्चुअल लिखना, एक्चुअल लिखना, तीन हज़ार, ठीक है। कमीशन भी यहीं लिख देते हैं, बाद में निकालेंगे ना तो कमीशन, ठीक है, बाद में वर्किंग नोट निकालेंगे। सामान बेच दिया मैथ्यू, कितना, तो फोर बाय फाइव सामान को बेच दिया एक लाख बीस हज़ार में। देखो फोर बाय फाइव बेचा है ना, तो समझ जा वन बाय फाइव बचा हुआ है, क्लोजिंग स्टॉक निकलेगा इसमें। तो बाय Consignment Stock. अब यहाँ दो बातें आ जाती है, किस पे निकालें, इस पर निकालें कि इस पर निकालें, नहीं इस पर निकालें कि एक लाख पर निकालें, सॉरी डेढ़ लाख का था ना, डेढ़ लाख का सामान, एक लाख का सामान डेढ़ लाख में भेजा था। चलो इनवॉइस प्राइस फिर निकालते हैं। फोर बाय फाइव सामान बेच दिया तो कितना बचा, वन बाय फाइव, तो तीस हज़ार प्लस एक्सपेंसेस, प्लस एक्सपेंसेस देखो जोड़ लो, दस हज़ार और तीन हज़ार, तेरह हज़ार का वन बाय फाइव, सब जो वन बाय फाइव बचा है तो ये भी वन बाय फाइव ही होगा, भागा पाँच, छब्बीस सौ, आ गया बत्तीस हज़ार। अब हम लोग को मेन झमेला यहाँ लिखने में लोडिंग, इसका Consignment Stock का फिर लोडिंग लिखा है ना इधर, स्टॉक रिजर्व। देखो ध्यान से, अगर हम लोग एक लाख पर निकालते, देख लो ध्यान से यहाँ पर लोडिंग कैसे निकालना। कॉस्ट था एक लाख, कॉस्ट कितना था एक लाख, एक लाख का अगर हम लोग वन बाय फाइव निकालते तो कितना आता है बीस हज़ार। और यहाँ कितना लिखे तीस हज़ार, तो कितना एक्स्ट्रा है दस हज़ार, तो स्टॉक रिजर्व कितना हो गया दस हज़ार। समझा, मतलब कॉस्ट से कितना अधिक है। देखो अगर कॉस्ट हम लोग का एक लाख था, वो एक लाख में फोर बाई फाइव सामान बिक गया था, वन बाई फाइव सामान बीस हज़ार का बचा हुआ रहना चाहिए था। हम पहले ही बोले थे इसका लोडिंग निकलता है, ये नहीं कि इस पर निकालना। तो कि वैसे अगर कॉस्ट पे निकालते तो बीस हज़ार लिखते, इनवॉइस पर निकाले तो कितना लिखा है तीस हज़ार, तो कितना एक्स्ट्रा लिखा है दस हज़ार। अब to profit and loss account net profit, लेकिन कमीशन निकालना है, भूलना नहीं। देखो कमीशन कैसे निकालते हैं, समझो। फोर बाय फाइव क्या लिखा कि जितना इनवॉइस प्राइस पे बेचा है, तो देखो इनवॉइस प्राइस कितना है डेढ़ लाख, डेढ़ लाख का अगर वन बाय फाइव निकालते हैं फोर बाय फाइव तब तो आता है कितना एक लाख बीस हज़ार। बोला जितना इनवॉइस प्राइस पे बेचा है उसका कितना परसेंट, देखो तुम लोग भी एक लाख बीस हज़ार का कितना परसेंट हो जाएगा, कितना बोला है इनवॉइस प्राइस पे जितना होगा उसका तुम लोग भी देखो कितना परसेंट है, पाँच परसेंट, पाँच परसेंट मतलब छः हज़ार। और इनवॉइस प्राइस से जितना अधिक रहेगा उसका बीस परसेंट। अधिक कहाँ है देखो, इनवॉइस प्राइस डेढ़ लाख था, डेढ़ लाख का फोर बाई फाइव एक लाख बीस हज़ार, यहाँ भी एक लाख बीस हज़ार है, तो अधिक तो है नहीं, तो सिर्फ छः हज़ार लिखाएगा। अभी नहीं आया होगा तुम लोग समझ में, अब तुम लोग घुमा के समझाते हैं। अगर मान लो यहाँ रहता है एक लाख तीस हज़ार, कितना रहता है एक लाख तीस हज़ार, तो देखो फोर बाई फाइव एक लाख बीस हज़ार, तो एक लाख बीस हज़ार का पाँच परसेंट छः हज़ार हो जाता है। और एक लाख जब तीस हज़ार आता है तो दस हज़ार एक्स्ट्रा है, फिर दस हज़ार का बीस परसेंट निकाल के जोड़ के यहाँ पर लिखते। आया समझ में अब? तो चलो तुम लोग नेट प्रॉफिट निकाल लेना माइनस करके, इधर से जोड़ के यहाँ लिखना, इधर से माइनस करके हम लोग क्या आ जाएगा नेट प्रॉफिट।